मेरे परिवार जनों, मैं लगातार महलाओं को आगे बढ़ाने की बात करता हूँ, उनके विकास को केंदर में रखकर नित्यों की बात करता हूँ, ऐसा इसलिए क्योंकि मैंने महलाओं के नित्रुत्व को, उनके सामर्थ को, उनकी रिजल्ट देने की काबिलियत को देखा मैं वर्षों तक गुजनात में मुख्यमंत्री रहा, मेरे अपने अनुभव है कि जब मात्रु शक्ति को काम मिलता है तो कैसे परणाम देती है हमने गुजनात में समरज ग्राम की योजना बनाई थे और उसके एक विशेस्ता थी कि जहां पर गाउं के प्रधान के रुप में महिला के लिए आरख्षन है वो सीट रिजर्व है अगर उस गाउं के सब लोग मिल करके निर्विरोध में उसको चुनते हैं और सभी पुरुस अपने आपको विड्रो करके सारे मेंबर महिला 100% महिला मेंबर उनको मैं समरस ग्राम पंचायत कहता था और गुजरात में हज्जारों ऐसी पंचायते बनी थी जिसमें एग भी पुरुस सदस्य नहीं था शद प्रती शद महिला सदस्य थी और उत्तम से उत्तम विकास के काम उन्होंने करके दिखाया था साथियों महिलाओं की शक्ति उनकी सोच क्या होती है इसके मेरे पास अनेक उदारन है गुजरात पर तो मैंने बार बार इस सामर्थ को देखा था मुझे मैं नया नया मुख्यमंदरी बना था तो एक गाउं की महिलाओं ने मेरा समय मांगा ओ गाउंके चुने हुए लोग थे तो बोले सब महिलाओं मिलना चाहती है तो मैंने कहा भै मैं नया था अभी मुझे मुझे इच्छे महिने भी नहीं हुए थे तो मैंने काम क्या है आप ग्रामिड विकास मंत्राले को मिलिये फलाने को मिलिये नहीं बोले जाब उनका दाग रहे वो आपको मिलना चाहते है वो गाउं की माताय बहने थी मैंने का अच्छा भई एक दिन बुला लेना मैं मिलूंगा वो मिलने आई आट-दस महिल आए थी औ और उसमें सबसे ज़्यादा पड़ी लिखी जो बहन थी वो साथ साथ वी आट-वी करशा तक पड़ी लिखी तो मिलने आई बोले हमारे गाउं ने ताय किया है कि एक भी पूरुस मेंबर नहीं होगा सब की सब महिला मेंबर होगी और इस पार गाउं की प्रधान भी महिला होगी तो मैंने उनको पूछा अच्छा इतना बड़ा आपको अफसर मिला है अच्छा जब समय मागा तो मुझे लगा चाहित वो कुछ पैसों के लिए आएंगे कुछ योजना लेने के लिए आएंगे तो मैंने उनसे पूछा का आपकी क्या पेक्षा है और आप क्या करना चाहती है। साथ भी आठ भी कक्षा पढ़ी लिखी वो गाउं की प्रधान महिला और बाकी मेंबर तो उससे भी कम पढ़े लिखे थे। वो आठ दस बहने आई थी गाउं की बहने थी पहली बार गांधी नगर देखा था उन्होंने मुझे जो जबाब दिया मैं समझता हूँ सारवजनिक जीवन में काम करने वाले हम सब के लिए प्रेणा है। उस बहन ने मुझे कहा कि मेरी एक इच्छा है हमें पांच साल मिले हैं हम पांच साल में ऐसा कुछ करना चाहते हैं कि हमारे गाउं में एक भी व्यक्ति गरीब न रहे। आप कल्पना कर सकते हैं। क्या द्रश्टिकोन होगा उनका और सच्पे ट्रांसफर्मेशन का कहां आधार होता है यह उनको मालूम था। यह सामर्त और सोच हमारी माताओं बहनों के गाउं मेर बैटी बहनों को भी होता है। साथ क्यों महिलाओं में सकारात पक बढ़लाव की प्रभूत्ति और संसाधनों के बहतर से बहतर इस्तमाल की दुजर्शिता हमें हर जगह पे मिलती है। परिवार में तो डगर डगर पे नजर आता है। अभी कुछ दिन पहले मैं मद्रपदेश गया था। तो वहां सहडोल के पास एक आदिवासी गाउं में गया तो सभी आदिवासी बेहनों को बुलाया था लेकिन विशेशताय थी कि उसमें सो से जादा लगपती दिदी आई आदिवासी बेटियां लगपती दि तो मैंने उसे समभाद किया एक बहन ने जो मुझे बताया वह वाकई हमारे हम सोच सकते हैं कि उनका सामर्थ कितना है वह आदिवासी बेटी जो कहती है मैं लगपती दिदी हूं मैं आज विमेंस सेलफ हेल ग्रूप के द्वारा ये ये काम करके इतना इतना कमाती हों तो मैंने पूछा इतना पैसा कमाने लगी तो करती क्या हो एक आधिवासी महला मुझे कह रही है यह दिल्ली की महलाओं के लिए भी आस्षे होगा वो कहती है कि मेरे पती साइकल पे जाते थे काम करने के लिए रोजगार ढूनने के लिए साइकल पे जाते थे मैं लगपती दिदी बन गई तो मैं उनके लिए स्कूटी ले आई देखिये आत में विश्वास, वो कह रहे हैं मैं मेरे पती के लिए स्कूटी ले आई, फिर बोले मुझे पता चला कि मुझे बैंक से लोन मिल सकती है, तो मैंने सोचा कि मैं लोन से ट्रेक्टर ले लू, बोले मैंने लोन से ट्रेक्टर लिया, और मेरे पती को स्कूटी लेकर के मैंने उनको बढ़ले में ट्रेक्टर दे दिया और मेरे पती ट्रेक्टर लेकर के अगरवगल के गाउं में खेती के लिए लोगों की सेवा के लिए जाते और कमाई करते हैं और बोले अब तो मेरी सिती है कि मैं कुछी बहिनों में वो ट्रेक्टर की लोन भी वापिस कर प्यवार